चतुर्वेदी राजू, इनको मैं ऐड कर रहा हूँ। जी अच्छा, चक्रवर्ती राजू, राजू चक्रवर्ती जी, बताएं कैसे हैं आप और क्या कहना चाहते हैं?
नमस्ते सर।
हाँ जी नमस्ते।
अ, आप कैसे हैं सर?
जी ठीक हूँ मैं। जी बताएं।
Thank you sir, thank you. Messenger में आप रिप्लाई दिया, थैंक यू वेरी मच। थोड़ा लेट आया हूँ लाइव में, मैं ड्यूटी करके आया था सर।
हाँ नो प्रॉब्लम। हम्म हम्म।
हम्म, सर अ, जब मैं आपका वीडियोस, पुराना वीडियोस जो सुन रहा हूँ, कुछ कुछ डाउट भी आ रहा है सर।
हम्म हम्म हम्म।
ब- मैं बहुत पहले अ, बहुत किताब पढ़ा हूँ तेलुगु का, उसमें तो अ, दो तीन डाउट आज पूछूंगा सर, आप क्लियर कीजिए।
ओके ओके। हम्म हम्म। हाँ जरूर पूछें।
अ, एक है अ, ऋग्वेद का टाइम पीरियड बोलने का, अ, ऐसा एक बुक में मैं पढ़ा हूँ, बुक का नाम तो याद नहीं है सर।
हम्म हम्म।
उसमें क्या बोलते हैं, ऋग्वेद फोर थाउजेंड इयर्स पहले लिखा हुआ है। अ, उसका प्रूफ है उसमें अ, सरस्वती नदी का कुछ अ, मंत्र है, अ, अम्बितमे नदी तमे ऐसा कुछ सरस्वती नदी का वर्णन है। सरस्वती नदी बहुत बड़ा है, चौड़ा लंबा ऐसा है। उस अ, वो अभी तो नहीं है, हिंदी में क्या बोलता है, वो अभी गायब हो गया है, अ, अंतर्वाहिनी अंतर्वाहिनी हो गया है। सो वो टाइम का अ, सरस्वती नदी के बारे में आज का अ, अ, जो लिखा है, अभी लिखा है तो उसको मालूम कैसे पड़ता।
हम्म हम्म हम्म।
सो इसीलिए सरस्वती नदी का अ, बात हुआ है, इसीलिए वो बहुत पुराना लिखा है, ऐसा कुछ एक किताब में पढ़ा हूँ सर। अ, वो कितने तक सच है सर?
हाँ ये देखें, ये जो आपने पढ़ा है वो लोग इस तरह की बातें करते हैं, लेकिन ये हमें समझना पड़ेगा कि ये चीज़ें कहाँ से आ रही हैं, क्यों आ रही हैं और क्यों इस तरह की बातें हो रही हैं।
हम्म।
ये पूरा जब आप समझेंगे ना तो पूरा आपका खाका क्लियर हो जाएगा। दरअसल होता क्या है कि जब भी हम वेद की बात करते हैं तो एक टाइमलाइन की बात आ जाती है कि भाई वेद था कब, उसकी टाइमलाइन क्या है। तो सबने अलग-अलग खाका खींचा है।
हम्म।
अगर आपको वेद की असलियत पता करनी होगी कि कोई चीज़ कितनी पुरानी है, तो सबसे पहले सबूतों की बात आएगी। तो यहाँ पे दूसरी तरह से गेम खेला जा रहा है। हमने सुपरमैन की एक कॉमिक्स पढ़ी, उसमें क्या कह रहा है कि जब धरती बन रही थी तो एक ग्रह से दूसरे ग्रह पे वो जा रहा है, सुपरमैन चला जा रहा है। तो जब एक ग्रह से दूसरे ग्रह पे वो चला जा रहा है, अब हम क्या कर रहे हैं, हमारे माइंड में ये बैठा हुआ है कि ये किताब ना बहुत पुराना है। हम सदियों से झूठ बोलते आ रहे हैं, बाल बच्चों को भी झूठ बोल रहे हैं कि ये किताब बहुत पुराना है। और ये बता रहे हैं कि चूंकि उस किताब में लिखा है कि जब धरती बन रही थी अब मैग्मा पिघल रहा था, ये हो रहा था, वो हो रहा था, तब सुपरमैन उड़ के चला गया, वहाँ चला गया, वहाँ चला गया। चूँकि वो बातें लिखी हैं इसीलिए हम उसको और भी पुराना मानते हैं, हम इस बात की पुष्टि कर रहे हैं क्योंकि उसमें भी ये बात लिखी है, हम भी मानते हैं कि ये पुराना है। बस यही कहानी है। वेद के साथ यही है। वेद लिखा गया है पंद्रहवीं सदी में। अगर वेद की आप बात करेंगे तो वेद की एक जो भोजपत्र पे लिखी हुई एक प्रति मिली है और वो है चौदह सौ चौसठ एडी की कार्बन डेटिंग बताती है जो मैक्स मूलर को मिली थी। उससे पुराना वेद का कुछ भी नहीं है, एक सिंगल सबूत तक नहीं है वेद का। उससे पहले वेद शब्द था लेकिन पाली में था, संस्कृत में नहीं था, संस्कृत था ही नहीं। वेद जो शब्द है वो पाली का शब्द है।
यस।
तो वेदना अनुभव की बात होती थी, वेदना से डिराइव किया गया। पाली साहित्य जब खत्म हुआ, संस्कृत साहित्य आता है, तो संस्कृत साहित्य जब लिखावट शुरू होती है तो पहली बार चौदहवीं पंद्रहवीं सदी में लिखावट शुरू होती है। लिखने वाले तीन चार भाई थे। एक मध्वाचार्य था जो शंकराचार्य को वेदांती बनाने लगा। उसके बाद से महीधर उवट सायण और माधवाचार्य इनका बड़ा भाई था। इन सब ने मिलकर गीता लिखी। ये सब मिलके क्या लिख रहे हैं कि ये जितनी भी चीजें हैं वो सब शंकराचार्य के नाम पे लिख रहे हैं, पुरानी सारी चीजों के नाम पे लिख रहे हैं। कोई वेद का भाष्य लिख रहा है, महीधर उवट सायण उसका भाष्य लिख रहे हैं वेद का, कोई लिख रहा है गीता का भाष्य लिख रहा है। सारे जितने धर्म ग्रंथ आज आप देखते हैं वो सारे पंद्रहवीं सदी के ब्राह्मणों के द्वारा खड़े किए गए हैं और इनके पास कोई सोर्स नहीं था, इनके पास कोई सोर्स नहीं था। जब आप दयानंद सरस्वती ने भाष्य किया महीधर का, यजुर्वेद भाष्य किया, तो उत-, इतनी गंदी गंदी अनुवाद किया उन्होंने, बोला कि बताओ ये, ये बोल रहा है कि ये महिला जो है घोड़े के साथ संभोग करे, इस तरह की बातें हैं उसमें। इतनी गंदी गंदी चीजें हैं, बहुत गंदी चीजें हैं उसमें। जब दयानंद सरस्वती उसका हिंदी भाषा है, कहते हैं कि इसीलिए ये खराब है, महीधर उवट सायण को नहीं समझ में आता था, हम असली भाष्य करके देंगे उन्नीसवीं बीसवीं सदी में। अब जरा सोचिए कि जिस वेद को पहली बार पंद्रहवीं सदी में लिखा गया और उन्नीसवीं बीसवीं सदी में एक दूसरा बंदा कह रहा है कि वो पंद्रहवीं सदी वाले तो बुर्बक थे, बेवकूफ थे, गधे थे, उनको तो आता ही नहीं था वेद का भाष्य करना, हम अच्छे से करके दे रहे हैं। तो दरअसल होता क्या है ना कि भाषा का विकास होता है। संस्कृत जो है क्लासिकल संस्कृत ब्राह्मणों के हाथ में ग्यारहवीं बारहवीं तेरहवीं सदी के बाद से आई, उनके हाथ में बनी बनाई थी बौद्धों के द्वारा। वो मिश्रित बनाए थे, मिश्रित से पाली संस्कारित कर रहे थे, मिश्रित थी। तो जब उनका विश्वविद्यालय जला दिया गया तो बनी बनाई खीर इनको मिल गई ब्राह्मणों को। ब्राह्मणों ने उसमें लिखना शुरू किया अपना सारा चीज, अब बौद्धों को गाली देना शुरू किया। अब यहाँ पे जरा सोचिए, जो पहली बार पंद्रहवीं सदी में लिखा गया उसमें कोई लिखी हुई बात जो है वो पैंतीस सौ साल पहले चार हजार साल पुरानी कैसे हो सकती है? ये तो वही वाली बात हो गई कि मैं एक कहानी लिखूं डायनासोर की और कहूं कि ये किताब भी इसीलिए पुरानी है क्योंकि मैंने डायनासोर की बात इसमें लिखी है। ये किताब भी सोलह हजार साल पुरानी है क्योंकि इसमें मैंने डायनासोर का जिक्र किया है। ऐसे डायनासोर उड़ता था, डायनासोर ये करता था, डायनासोर वो करता था। तो ये जितने भी बेवकूफ लोग हैं, ये हिस्टोरियन कहने पर मुझे इनको शर्म आती है। इतने बेवकूफ लोग जो हैं हिस्टोरियन बने घूम रहे हैं, इनका दिक्कत क्या है कि बस ये ब्राह्मण है, जिनके ऊपर जो लगा हुआ है ग्लास, जो इनके ऊपर लगी हुई है ब्राह्मणवाद का, वो इनको उस सच्चाई से पर्दाफाश नहीं होने देती। अब जरा सोचिए, जब इनसे सबूत मांगिएगा कि आपके ब्राह्मण धर्म का, तब वेद की बात करेंगे। जरा ध्यान से सुनिएगा स्टेटमेंट को, ये वेद की बात करेंगे, और जब संस्कृति की बात कीजिएगा तो टेम्पल की बात करेंगे। और दोनों में कुछ लेना देना ही नहीं है, दोनों में कुछ लेना, अब फिर कहेंगे कि हम सनातन हैं। अब ये बताइए कि जो सनातन है उसमें कोई टेम्पल नहीं है, अब वेद में कोई टेम्पल नहीं है, सबूत दे रहे हैं वेद से जिसमें टेम्पल नहीं है, कब्जा करके बैठे हैं सारे मंदिरों पे। तो भैया ये कौन सी आपकी संस्कृति है? ये सरेआम झूठ लोग बोलते हैं, सारा ए टू जेड। पढ़ा लिखा होगा तो वो भी झूठ बोलेगा, नहीं पढ़ा होगा अनपढ़ होगा वो भी झूठ बोलेगा। इनको हमेशा झूठ बोलना होता है। अब सरस्वती नदी की जो बात है, सबसे पहली बात कि सरस्वती नदी को कोई बोलता है कि दस हजार साल पुरानी है, चार हजार साल पुरानी है। लेटेस्ट रिसर्च तो कह रही है कि पंद्रहवीं सदी तक नदी थी वो, चौदहवीं सदी तक उसकी धाराएं बहती थी। लेटेस्ट रिसर्च जो है ये तक कहता है। तो इन्होंने उसका पूरा अपने सारे धर्म ग्रंथ का एक पूरा तैयार किया खाका कि सरस्वती नदी कहाँ पे है। और हरियाणा में आज भी आप चले जाएंगे तो सरस्वती नदी का इन्होंने फाइंड आउट किया है कि यहाँ से यहाँ बहती थी, ये जो बद्री आदि बद्री जो है यहाँ से होके बहती थी। इन्होंने सारे धर्म ग्रंथ, इन्होंने कहा कि भाई बौद्धों का आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिल रहा है, हम सरस्वती नदी का आर्कियोलॉजिकल एविडेंस देंगे। इनके वेद में सरस्वती नाम तक नहीं है, कुछ और नाम है, उसको ये सरस्वती बोल देते हैं। यमुना का भी कुछ और नाम है, उसको ये बोल देते हैं कि वो यमुना नदी है, खुद से ही कहानी गढ़ देते हैं। तो इन्होंने पूरा एक मैप बना के और दिया, प्रस्तुत किया कि भैया ये जगह जो है सरस्वती नदी है। तो ये खुदाई बैठाई गई, एक मिश्रा जी थे, उन्हीं ने खुदाई का ठेका दिया गया, खुदाई कीजिए। अब क्या हुआ, खुदाई चली, तीन साइट जो है डिसाइड किए गए, साइट ए बी सी, तीन साइट डिसाइड किए गए, तीनों पे खुदाई हुई। खुदाई जैसे जैसे होती गई वैसे वैसे सबके माथे से पसीना छूटने लगे, क्योंकि वहां से बुद्धिस्टों के वो सबूत मिलना शुरू हो गए। अब इनके सबके माथे से पसीना निकलना शुरू हो गया, रातों रात बंद करके ऊपर पहुंचाया गया, भाई यहाँ तो बुद्धिस्ट का मिल रहा है, बुद्धिस्ट का बेइज्जती हो जाएगी, रातों रात साइट बंद करके क्लोज व्लोज करके भाग खड़े हुए। और जो मिश्रा जी थे उन पर तो भाई आप खुदाई का ठेका लिए हैं, पैसा आवंटन हुआ है, आपको रिपोर्ट तो देनी पड़ेगी। तो उन्होंने रिपोर्ट क्या दिया कि भैया यहाँ पे दांत मिल रहे हैं, यहाँ पे स्तूप मिले हैं, यहाँ पे बौद्धों के चैत्य मिल रहे हैं, यहाँ बौद्धों से जुड़ी हुई चीजें मिल रही हैं, नदी का प्रमाण नहीं मिल पा रहा है। जिस क्षेत्र को इन्होंने घोषित किया अपने सारे वेद पुराण पढ़ के ब्राह्मणों ने, उस क्षेत्र की खुदाई पर बौद्धों के प्रमाण मिले वहां पे, जिसको ये सरस्वती नदी कहते थे। अब जब वो पूरी तरह डिबंक हो गया, इनकी पूरी तरह से पोल खुल गई, अब इन्होंने कहा कि नहीं नहीं, वेद में लिखा है ना कि वो नदी बड़ी तेज सी थी, मतलब पत्थरों को तोड़ सकती थी, इतनी ताकतवर थी। तो जो विद्वान लोग थे, जैसे राजेश कोच्चर थे, राजेश कोचर, उनका आज भी आर्टिकल आते रहता है इंग्लिश में, इंडियन एक्सप्रेस वगैरह में। उन्होंने संपादकीय किया और भी बहुत सारे लोगों ने संपादकीय किया। उन्होंने बताया कि ऐसी नदी जो है, और अभी इनकी बुक भी आई है टोनी जोसेफ की, अर्ली इंडियंस, उनमें उन्होंने बताया कि अगर वो बात सही मान लिया जाए इनका, तो वो नदी मैच करती है हेलमंड नदी से, हराहती नदी है जो अफगानिस्तान में बहती है, यहाँ से मैच ही नहीं करती। यानी कि जब ये बात कह रहे हैं किसी नदी की, तो ये यहाँ के भी नहीं है, वो अफगानिस्तान की बात कर रहे हैं, और ये किताब जो है भारत की है ही नहीं, कहीं और से चीजें कॉपी की गई है, उठा के जबरदस्ती यहाँ से फिट किया जा रहा है। जैसे बुद्ध का कोई जगह मिलता है तो तुरंत बता देते हैं ये पांडव लेनी है। अब बताइए पांडव जो है, पांडव वनवास में गया था तो वो गुफा काट काट के कैसे बनाएगा? गुफा काट के बना दिया तो गुफा जहाँ पे एक दो साल गुजारना था, कुछ दिन रहना था, जहाँ पे संसाधन नहीं थे वहाँ गुफा काट के बना दिया। और जहाँ पे जिंदगी बितानी थी, जहाँ पे राजसी बन के रहता था, वो उसका घर और भव्य होना चाहिए था, उसका सबूत ही नहीं मिल रहा है। तो ये इतने झूठे लोग हैं, ये बौद्धिस्टों के लेनियों को पांडव लेनी बता देंगे। सम्राट अशोक का स्तंभ है उसको बता देंगे कि ये भीम की गदा है। इनको झूठ बोलना होता है, ये इनकी सबसे बड़ी बीमारी होती है। तो जो सरस्वती नदी का इन लोगों ने कंसेप्ट किया है वो भारत से बिल्कुल नहीं मैच करती, आर्कियोलॉजिकल एविडेंस से पूरी तरह गलत साबित हो चुकी है। तो अब ये बात अफगानिस्तान की करते हैं ये लोग कि अगर ऐसा कुछ कोई नदी का जिक्र है तो वो अफगानिस्तान की हरावती है और हेलमंड नदी जो है उसकी वो शाखा है, भारत की नहीं है वो नदी। यानी कि ये पूरी तरह से विदेशी साबित हो जाएंगे उस कंसेप्ट पर, अन्यथा ये पूरा काल्पनिक है। दो ही बातें इससे सामने आती है। जी।
शायद अफगानिस्तान में भी एक हरा हरावती नदी है तो अ, उसी का लिखा होगा सर, क्योंकि ये लोग उधर ही से आया है ना।
हम्म हम्म हम्म। ये दरअसल अफगानिस्तान भी बुद्धिस्ट इलाका है, इनकी सारी चीज ना चोरी का माल है। जरा सोचिए, जब वेद जो है, वेद की जब रचना होती है उसमें छंदस होते हैं, और छंदस जो है ना वो बड़े डिजाइन किए गए होते हैं। जैसे गायत्री वाला जो छंदस है वो लंगड़ा छंदस है, लंगड़ा छंदस है क्योंकि उसमें आठ आठ के पाए होने चाहिए, तीन पाए होने चाहिए आठ आठ के, लेकिन उसमें क्या होता है एक में ना सात ही पाए होते हैं, तो उसको लंगड़ा छंदस कहते हैं। तो वो डिजाइन जो लिखी गई है वेद की, वो बड़ी तकरीब से लिखी गई है, और ऐसा पता चलता है कि जब लिखी गई वेद को तब सभ्यता बहुत अच्छे से विकसित थी, डेवलप थी, बहुत अच्छे से डेवलप थी। यानी कि ये लिखी गई पंद्रहवीं सदी में, पूरी तरह से डेवलप थी। पंद्रहवीं सदी में इन्होंने कहीं और से चोरी कर कर के चीजों को उसमें पिरोया है। और आज के जो लोग हैं ये झूठा उसमें से कुछ पढ़ के, सबके अर्थ भी तो अलग है ना, सत्तर भाष्यकार हैं, सत्तरों ने अलग अलग बातें लिखी हैं। सबसे खास बात है कि 70 भाष्यकार अलग-अलग बातें लिखते हैं। दयानंद सरस्वती एक अरब छियानवे करोड़ साल बता रहा है, तो वो, वो मानता ही नहीं है इस बात को। तीन चार हजार साल सरस्वती सरस्वती को मानेगा ही नहीं वो। वो तो कहेगा, वो सीधे सृष्टि के शुरू की बात करेगा वो वेद में। तो जितने भाष्यकार जो टाइमलाइन वो खींच लेते हैं कि हमको 3000 पे इसको सीमित करना है, तो वो 3000 की चीज दिखाएंगे। जिनको 4000 की बात करनी है वो 4000 की बात दिखाएगा, जो 5000 मान लिया है वो 5000 दिखाएगा। अब रामायण महाभारत वैसे ही गलत हो गया। जब साढ़े तीन हजार का वेद हुआ तो महाभारत 5000 साल पहले कैसे हुआ? क्योंकि महाभारत में तो सारे ऋषि वेदों के ज्ञाता थे। फिर रामायण 17 लाख साल पहले कैसे हुआ? क्योंकि वेद ही जब 3000 साल पहले आया तो फिर वो कैसे हुआ? तो वेद जो है सिर्फ साढ़े पांच सौ साल पुराना है। वेद जो है इसका अस्तित्व पांच साढ़े पांच साल से ज्यादा नहीं है। उसके पहले जो मंत्र की बात आती है कि ये यज्ञ हवन करते थे तो कौन सा मंत्र पढ़ते थे, तो ये यज्ञ हवन भी बौद्धों से सीखे हैं। तंत्रयान जो होता है, तंत्रयान वो मंत्र की रचना करते थे, वही आग जलाते थे आ कुछ ओम फुट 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 स्वाहा वही बोलते थे, बौद्ध ही बोलते थे। ये सातवीं आठवीं का दौर था। अभी भी तिब्बत में कहीं कई जगह पे मिल जाएंगे हवन करते हुए ये। तो तंत्रयान जो था उसका, उससे इन लोगों ने कॉपी किया मंत्र बनाना और आग जला के कुछ कुछ बोल के और उसमें कुछ कुछ डालना सीखना, ये कॉपी किया इन्होंने। लेकिन इनके झूठ बोलने की आदत कि हम सनातनी हैं, बौद्धों से हर चीज अपने को पुराना इनको दिखाना था, तो ये लगातार झूठ बोलते रहे, अपने बच्चों को झूठ सिखाते रहे, अभी भी झूठ बोलते हैं। इसीलिए सच्चाई कभी सामने नहीं आ पाई, क्योंकि इनके दिल में ही खोट थी। जी चक्रवर्ती।
सर अभी बौद्धिज्म का जो नेक्स्ट उसका एवोल्यूशन सर हिंदी में बोलने के लिए नहीं आ रहा है।
हाँ हाँ बोल। कोई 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 बात नहीं।
अ, तो चेंजेस चेंजेस बौद्धिज्म का चेंजेस जो आ रहा था, उससे आपने जो बोला है मंत्र का रचना हुआ और स्टैचू रख के पूजा करना, ऐसा कनिष्क के बाद जो आया है ना, अ, वो टाइम से जो चेंजेस आया है, फाइनली वो ही चीज को चुरा के हिंदुइज्म में जो लेके आया।
हम्म हम्म हम्म
सो हम तो बोलते हैं हिंदुइज्म आज जो कर रहा है वो सब गलत है, लेकिन वो चीज तो चेंज होके होके बौद्धिज्म से ही आया है ना सर।
हम्म
अ, कनिष्क जो ओएशो लेके आया वही शिव बन गया।
हम्म हम्म
तो किसका गलत है, अ, ये इसको गलत मानना या नहीं मानना।
हम्म।
सो विग्रह आराधना जो करते हैं टेम्पल में, नहीं तो अ, अभी अ, वेद में जो ऐसा बोला अ, हवन करते हैं, वो सब ठीक है, सही है या नहीं है? किसको अ, हम हिंदूज को गलत मानना, नहीं तो वो जो कर रहा है उसको गलत मानना।
देखें अ, चक्रवर्ती जी, यहाँ पे आपका जो सवाल है ना, कुल मिला के ये है कि जो कनिष्क ने जो मूर्तियां बनवाई या जो उसके जो चित्र मिल रहे हैं ट्राइडेंट लिए हुए, या गणेशा के जो मिल रहे हैं, विनायक के जो मिल रहे हैं, इस तरह की चीजें जो मिल रही हैं, क्या यहीं से हिंदुइज्म की शुरुआत करने वाले क्या वही लोग थे? मेरे ख्याल से आप यही कहना चाहते हैं। देखें देखें, जब आग का आविष्कार हुआ था तो आदिम मानव जो है आग का आविष्कार करके खाना उसके पहले कच्चा खाता था, जैसे बाकी जानवर कच्चा खाते हैं वो भी कच्चा खाता था।
Yes sir, yes sir.
आग का आविष्कार उसने कर लिया, पहिए का आविष्कार कर लिया। तो आज की डेट में जो हवन करते हैं, यज्ञ करते हैं, वो ये क्लेम कर सकते हैं कि भाई जो आग का आविष्कार हुआ था ना, तो ये यज्ञ हवन की परंपरा हमारी नहीं है, हमारे पूर्वज तो बहुत पहले ही आग का आविष्कार कर लिए थे, वहीं से शुरू हो गई है। लेकिन ये नहीं है, क्योंकि आग जो है पूरी दुनिया के हर हिस्से में खोज हुई थी। मूर्ति कला जो है दुनिया के हर हिस्से में खोज हुई, बनी। भारत में जब कुषाण आए हैं तो इनके पैरेलल में ही और थोड़ा सा इनसे पहले ही स्पार्टकस वगैरह थे, उनके आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिलते हैं, मूर्तियां मिलती हैं। जो वहां के गुलाम होते थे, जो जीत जाते थे, तो जीतने पर उनकी मूर्तियां बाकायदे बनाई जाती थी या नीचे बाकायदे इंस्क्रिप्शन लिखा जाता था कि ये ये बंदा है और इसने ये लड़ाई जीती है, उसको योद्धा का खिताब है, उसको फ्री कर दिया जाता था, स्लेव से वो फ्री हो जाता था। ये भी चीज लिखी जाती थी, मिले हैं इसके सारे आर्कियोलॉजिकल एविडेंस। तो मूर्ति कला जो है दुनिया के हर हिस्से में थी, विभिन्न देशों में थी, पूजा करने की प्रथा नहीं थी। आदमी जो है अपनी ही तरह आकृति बनाएगा ना, पूजा पाठ नहीं करता है। पूजा पाठ क्या है, इधर से इन लोगों ने धंधा शुरू कर दिया। जब मुस्लिम आए और ब्राह्मणिकल सिस्टम जो है हमेशा वो पैसे को देखता है कि उसका आमदनी क्या हो, उसने पूरे भारत की बलि चढ़ा दी अपनी आमदनी के लिए। उसने जो है मंदिर को अपनी आमदनी का तरीका बनाया। आज जो है वो मंदिर छोड़ के, देखिए मंदिर तो पकड़ा ही हुआ है और सारे कॉर्पोरेट पे कब्जा किए हुए हैं। सारे जितने वित्तीय संस्थान है जहां से पैसा मिल सकता है, टॉप पोजीशन जहां टॉप मोस्ट सैलरी मिलती है, हर जगह पर उसका कब्जा है ना। तो मुस्लिम शासन काल में उसके पास पैसा कमाने के दो तीन तरीके थे। एक उसका चाटुकार बन जाए, मंत्री बन जाए, वहां से पैसा ऐंठे, वो भी किया उसने। दूसरा था कि मंदिर पे कब्जा कर ले, सोने वोने हैं वो सबका रखवाली के नाम पर वो ले ले, तो वैसे ही धनी रहेगा, तो उसने वहां पे भी कब्जा किए। दूसरों को भगाते रहा, क्योंकि इसका उद्देश्य जानता था कि तो गरीब सरकार इनकी है नहीं, इनके पास आमदनी है नहीं, जॉब है नहीं, ये तो खुद ही गरीब हैं, तो कस्टमर की जरूरत नहीं थी, तो एस सी एस टी को दूर भगाते रहा। और और भी कारण था कि बुद्ध को भी पहचान लेगा, क्योंकि बुद्ध की जगह को कब्जा किया था, वैसे भी दूर भगाते रहा। तो वो हर वो काम किया, लेकिन आज की डेट में वो क्या कर रहा है, जितने जो धनी वनी हैं, जो पैसा कमाने वाले हैं, उनको इनवाइट कर रहा है, आइए आप हमारे यहाँ, क्योंकि चढ़ावा मिलना है, पैसे मिलने हैं। आज तो कर रहा है ना, चीजें बदल रहा है। तो हमें ये चीज समझना होगा कि वो कुल मिला के अपना बिजनेस मॉडल जो है उसको लेकर वो बहुत ज्यादा शुरू से ही वो है ले रखा है। आज लोग पढ़ लिख के जब आईटी सेक्टर में पैसा कमाने लगे हैं तो देखिए उसके धर्म के विरुद्ध था। उसके शास्त्र में लिखा है कि आपको संस्कृत छोड़ के दूसरी लैंग्वेज नहीं सीखनी है, वो मलेच्छ की भाषा है, नरक में जाओगे, अगर सीखोगे बहुत बुरे नरक में जाओगे, धर्म भ्रष्ट कर दोगे, धर्म भ्रष्ट कर दोगे। लेकिन उसने सबसे पहले वही अंग्रेजी सीखा, दूसरी भाषाएं सबसे पहले वही सीखा। क्यों सीखा?
समय के अनुसार वो धर्म ग्रंथ तब लिख रहा था जब दुनिया को उसे धोखा देना था, समझ रहे ना? दुनिया को धोखा देना है तो धर्म ग्रंथ लिख रहा था, लेकिन जब उसको खुद फायदे की बात आती है तो तुरंत बदल भी लेता है। अंग्रेजी पढ़ा, विदेश में जाके बैठा हुआ है, उसने समुद्र पार पे रोक लगाई। अंग्रेजों के समय जितने लोग समुद्र पार करके गए सबको उसने पनिशमेंट दिया, जाति से बाहर कर दिया, तिलक हो या गांधी हो, सबको बाहर किया उसने। आज की डेट में उपलब्धि गिना रहा है कि हमारा ब्राह्मण सुंदर पिचाई जाके गूगल का सीईओ बना हुआ है। तो ब्राह्मण जो है हर समय बदलते रहा है, वो कभी सनातन नहीं है। उसका पर्सपेक्टिव क्या है कि ब्राह्मण हमेशा आगे बढ़ते रहे। उसकी सारी कहानियां आप पढ़िए, वो ईश्वर बनाएगा, विष्णु बनाएगा, और फिर कहेगा कि विष्णु के छाती पर आकर आ, भृगु या जो दुर्वासा है वो लात मार दिया। पहले भगवान बना के सबको डराएगा और फिर कहेगा कि हम जो है उसके लात भी मार देते हैं भगवान पे भी, तब भी कुछ नहीं उखाड़ पाता, आके पैर उल्टे वो करता है, धोता है। तो उसको आपको समझना पड़ेगा कि वो कर क्या रहा है। उसको मान सम्मान चाहिए, उसको पैसा चाहिए, हर चीज पे कब्जा चाहिए। अब बाकी दुनिया जो है उसको स्लैब की तरह दिखनी चाहिए। इस सिस्टम को बनाए रखने के लिए ये धर्म ग्रंथ है और ये सारी चीजें हैं। वो मूर्ति कला बना रहे थे कुषाण वाले लोग, पुराने लोग मूर्ति कला, और इसने उस मूर्ति कला में इसको दिखा पैसा, धंधा, तो ये चीज हुई है।
सर अ, और एक बात पूछ सकता हूँ सर?
हाँ, ये लास्ट।
लास्ट क्वेश्चन है सर।
हाँ।
अ, सर औरंगजेब का टाइम में जिजिया से बचने के लिए हम तो बाहर से आए हैं बोल के ब्राह्मण लोग बोला, ऐसा आपका स्ट्रीम में सुना हूँ मैं, और पहले भी सुना था मैं।
हम्म।
इसका हिस्ट्री में लिखा हुआ है सर किधर भी?
हाँ, बहुत जगह लिखा हुआ है, बहुत सारे लोगों ने लिखा है, एक नहीं मल्टीपल जगह लिखा है। लेनपुन इतिहासकार ने भी लिखा है इस बात को, और इसके मल्टीपल प्रमाण है ना। आप जो उनके भी देखेंगे, जब पढ़ेंगे, जो मुगलों की भी किताबें पढ़ेंगे, अकबरनामा, बाबरनामा नहीं अकबरनामा के समय में और उस के बाद की चीजें पढ़ेंगे, उनसे भी एविडेंस मिलते जाते हैं, उन लोगों से भी, क्योंकि ब्राह्मण जो है अकबर को भाई मानता था ना, भविष्य पुराण में लिखा है कि ये ब्राह्मण था हमारा, कि उसने अल्लाह उपनिषद लिखी उनकी चाटुकारिता में। तो वो चीज है ना, इनकी सारी चीजें मिल जाते हैं, पूरा एविडेंस मिल जाता है। मुस्लिम शासनकाल का तो ए टू जेड एविडेंस है, लिखित प्रमाण है, इनके द्वारा लिखित प्रमाण है। जी।